तीन फरजी आधार कार्ड में छे पासपोर्ट है भाई? किसके पास छे पासपोर्ट होते हैं? फरजी आधार कार्ड कहां से आया? सीमा के आधार कार्ड में एडिट करके सचिन का नाम जोड़ा हुआ था? नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे न्यूज शो में जिसका नाम है वाईरल न्यूज की मा का बरोसा इस शो में हम इस हपते ट्रेंडिंग में चल रहे वाईरल न्यूज की मा का बरोसा करनी वाले हैं तो चलिए फिर करते हैं तो सबसे पहली ट्रेंडिंग न्यूज आ रही है इश्रो की तरफ से इश्रो ने 14 जुलेई 2023 को सकसिस्पुली चंदरयान 3 को लॉंच किया जिसके उपर हम सभी भारतियों को बहुत ज्यादा गरू है लेकिन जितना गरू हमें अपने भारतिय होने पर हो रहा है उससे कही ज़्यादा पाकिस्तानी लोग अपने पाकिस्तानी होने पर गरू मैसुस कर रहे है क्योंकि उन्होंने हमारे चंदरयान 3 से भी कही ज़्यादा सस्ते में अपना चंदरयान 420 लॉंच किया है जिसका कुल बजट बताया जा रहा है 420 रुपए तो चलिए हम उनके चंदरयान 420 की लॉंचिंग देखते है कहां जा रहा है कि ये चंदरयान 420 चंद के साथ साथ मार्स, नेप्चून, जूपिटर, मर्क्यूरी सब की उपर अपना जंडा गाड के आने वाला है जंडे पर चंद होना और चंद पर जंडे होने में उकात का अंतर होता है तो जैसे हमारा चंदरयान 3 सक्सेस्पूली लॉंच हुआ जिसका बजेट था रहा हूं 615 करोड उसे सुनके हमारे पड़ो से मूल्ट ने बोला कि 615 करोड में तो हमारे पूरे मूल्ट का लाइप टेम के लिए आटा आ जाता फिर ये बोलते है कि हमें किसी भी कंट्री से रिस्पेक नहीं मिलती अपने तीन बच्चों को लेके अपने हिंदुस्तानी आशिक सचिन के साथ पाकिस्तान छोड़के इलिगल तरीके से भारत में गुश चुकी है और लोग है कि इनकी प्रेम कहानी को सपोर्ट भी कर रहे है इस शाहरी के उपर तो हम भी एक शाहरी सुनाना चाहेंगे इन दोनों की ये वाली रोमेंटिक स्टोरी देखने के बाद अपने करन जोहर ने इन दोनों के उपर एक मुई बनाने का डिसिजन भी लिया है जिसका टाइटल होगा सरसो का तेल नाभी में दिल अटक गया पाकिस्तानी भाबी में अगली ट्रेंडिंग न्यूस देखने से पहले हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक तो मिलते हैं एक किट कैट ब्रेक के बाद अगर हमारे कोई एलियन भी पकड़ लेता ना तो उसको देखने के लिए पे शाला इतनी ज़्यादा बिल नहीं लगती जितनी सीमा बाबी को देखने के लिए लग रही है आप सीमा से मिलने उतना दूर से क्यों आएं अच्छा हुआ ताव सिर्फ अपनी मुच्छे खड़ी करके आया है वरना जैसा इसका इंटेंशन दिख रहा है उस हिसाब से तो ये अभी बोला जा रहा है कि सीमा पाकिस्तानी जासुस भी हो सकती है क्योंकि जिस तरह से वो वेल ट्रेन होके मीडिया के सावलों का एंसर दे रही है ना उससे तो शक और ज्यादा गहरा हो चुका है मीडिया के सावालों का जवाब देते देते अब सचिन के भी गोटे मूँ में आ चुके है वो भी अब बेगोश होने का नातक करने लगा है तेरे प्यार में में क्या क्या न बना सीमा कभी बना कूता कभी कमी न देखिए जब अभी मीडिया पे आ रही थी तो किस तरह से पलू ले रही है हिंदी हिंदुस्तान के सनातर कल्चर को दिखा रही है तो अगली ट्रेंडिंग यूज आ रही है बिग बॉस ओटीटी की तरफ से जहाँ पर एल्विश आदो की एंट्री होती ही बिग बॉस की टियार पी सिस्टिम फाड़ चुकी है घर में घुषते ही एल्विश की पहली फाइट अविनास से होती है जिसमें एल्विश अविनास को बेवकुप का बच्चा बोलता है एल्विश के मुझसे बेवकुप का बच्चा सुनने के बाद एल्विश के फैंस खुद एल्विश से ही नाराज हो चुके है वो बोल रहे है कि एल्विश अविनास को चाहिए जो भी बोल देता लेकिन उसको ऐसे बेवकूप का बच्चा बोलके उसके बाप पे नहीं जाना चाहिए था इसलिए अब एल्विश के कुछ फैंस ने वीडियो बना के अविनास से माफिय भी मांगी है बीवास में जब से एल्विश की एंट्री हुई है तभी से बेविका एल्विश पे रोज-làइन मारती है लेकिन बेविका ने प्रपोज मारने से पहली ऐल्विश ने उसके साथ ब्रेक अप भी कर लिया क्योंकि बेबी का के सामने एलवीश एकदम बच्चा लगता है भाई वो सब ठीक है पर तेरा प्रेक अप हुआ कैसे भाई तो किसी ऐसे के साथ रह सकता है जो तुझे धोका दे चीट करे रिस्पेक्ट ना करे रह सकता है उसके साथ नहीं भाई बिल्कुल भी नहीं बस तो पर छोड़ दिया उसने मझे जो पर है तो अगली ट्रेंडिंग न्यूज आ रही है दिल्ली से तो दिल्ले में गली-गली जीले बनाने के बाद अब दिल्ले के सियम अर्विंद केजरिवाल ने हर घर के सामने वाटर पार्क बनाने का अइलान किया है जिससे डिल्ली के बेरोजगारों को रोजगार मिलने की संभावना भी है दिल्ली धीरे-धीरे जीलों का शहर कहलाएगा पूरी दिल्ली के अंदर आप जहां भी जाओगे आपको जीले दिखाई देंगी पुमसूरत आसपास लैंड्सकेपिन दिखाई दे और अगर तीन दिनों से बारिस नहीं हुई तो बार का तारण क्या है इस बार के पीछे वज़ा है मोदी जी और भारती जनता पार्टी के मन में छिपी हुई नफरत जो कई बार ऐसी घटनाओं में निकल कर बाहर आती है तो अगली ट्रेंडिंग न्यूज आ रही है डेव बोमी केदारनाथ से तो अब केदारनाथ के मंदीर परिसर में रील बनाना और फोन यूज करना बैन कर दिया गया है अब आप अगर केदारनाथ मंदीर में रील बनाते हुए पकड़े जाएंगे तो ये ध्यान रखे हैं कि जेल जाने की नौबत तक आसा है केदारनाथ मंदीर समिती की ओर से मंदीर परिसर में फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी को प्रतिबंधित कर दिया गया है ये न्यूज सुनने के बाद आजए से ज़्यादा इंस्टाग्राम इंफ्लियोंसर कोमा में जा चुके है कोमा में जाने से पहले उन्होंने बोला कि जब ये बैन उठ जाये तब ये जाके हमें उठा लेना नहीं तो हमें वैसे ही सोने दीजिए धन्यवाद तो चलिए दोस्ता आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और हाँ जीत वीन की लिंक पीन कमेंड में है तो जरू डाउनलोड कर लेना तो मिलते हैं एकली वीडियो में तन्यवाद